हलो फ्रेंड्स, कंपेटर साइंस कुर्पूल चैनल पे आपका बहुत-बहुत स्वागत है बेसिक्स ऑफ ऑपरेटिंग सिस्टम सौट कूर्स का आज अलेक्शन नमबर 12 है जो की है आपका Types of OS और आज हम जानेंगे Real Time Operating System के बारे में तो चलिए आएए देख लेते हैं कि आज के Lecture का हमारा Content क्या है सबसे पहले हम बात करेंगे Types of OS जैसा कि मैंने आपको कई Lecture में बताया हुआ है कि Feature और Functionality के Basis पे हम लोग OS को Categorize करते हैं और वही आपका Types of OS कहलाता है तो Recap करेंगे और जानेंगे कि कितने तरह के आपके OS है उसके बाद पिर हम बात करेंगे Two Important Concept की एक है आपका Process Time दूसरा है आपका Response Time तो Process Time और Response Time के बारे में बात करेंगे उसके बाद बात करेंगे Real Time System के बारे में कि Real Time System आपका क्या होता है और Finally बात करेंगे हम लोग Real Time Operating System की और साथी साथ देखेंगे आपका कितने तरह का आपका Real Time Operating System होता है तो अगर आपको ये सारा कुछ जानना है तो आप इस पूरे वीडियो को सुरू से लेकर के Last तक ध्यान से देख सकते हैं मेरी आप से एक रिक्वेस्ट है यगर अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब बटन को प्रेस करके बेल आइकन के बटन को आप प्रेस कर दीजिए ताकि नोटिफिकेशन आपका आउन हो जाए तो चलिए स्टार्ट करते हैं इस लेक्चर को सबसे पहली बात करते हैं कि आपके OS कितने तरह के होते हैं और यह मैं बार-बार आपको बताता चला आ रहा हूं कि जो ऑपरेटिंग सिस्टम होता है आपका उसको functionality, features के basis पे categorize करते हैं और वही categories आपकी कहलाती है types of OS हम लोगों ने देखा batch operating system के बारे में time sharing operating system के बारे में distributed operating system के बारे में network operating system के बारे में इन सारे operating system के बारे में मैंने lecture अलरेडी बना रखा है अगर आप उसको नहीं देखा है तो आप description में link चेक कीजिए playlist पे जाईए और इन सारे lecture को आप जो है देख सकते हैं आज का जो हमारा lecture है वो focused है हमारा real time operating system के बारे में तो आज हम लोग basically real time operating system के बारे में जानेंगे तो सबसे पहले आईए देखते हैं कि process time process time आपका क्या होता है इसको समझना बहुत ज़रूरी है ताकि आप जो है real time operating system या real time system के बारे में समझ पाए तो देखिए जब भी आपका कोई system होता है और आप उसको task देते हैं तो उसमें एक processing का task होता है आपका यानि processing time होती है और बाकि उसके साथ और time भी involved होता है तो जो main उसका processing का time होता है जितने time वो उस task को process कर रहा होता है वो system that is called process time अब आईए देख लेते हैं response time आपका क्या होता है उसके बाद process time और response time में आपको difference पता चल जाएगा response time क्या होता है कि जब आप कोई system होता है उसमें आपको कोई task करवाना है तो आप उसको क्या करते हैं एक input देते हैं कुछ system को आपने क्या किया एक input दिया तो यहां से जो time start होता है और वो system आपको final output जब देता है उस input के corresponding तो वो आपका कहलाता है response time यानि input देना और output मिलना इन दोनों के बीच का जो time interval होता है आपका वो कहलाता है आपका response time और response time में आपका हर time calculated होता है और हर time involved होता है और response time के अंदर में ही आपका होता है क्या process time यानि response time interval का वो part जो system उस task को process करने में लगा रहा है that is called process time तो hope आपको clear हुआ होगा कि process time और response time क्या होता है basically हम लोग बात करते हैं response time की और process time की जब भी real time operating system के बारे में बात आती है तो अब चलिए आईए बात करते हैं real time system के बारे में और एक चीज़ मैं आपको बता दू real time system, real time operating system ये word आपका interchangeably यूज होगा क्योंकि आपको पता है कि system का मतलब computer real time operating system का मतलब क्या हो गया उस system में जो भी operating system पड़ा हुआ है तो real time operating system या real time system आप इसको interchangeably use कर सकते तो real time system क्या होता है a system in which process time and response time is so small यानि ऐसा system जिसमें process time और response time बहुत ही छोटा होता है यानि जब आप उसको कोई task देंगे तो बहुत ही quick आपको क्या मिलना चाहिए response मिलना चाहिए that system is called real time system और आपका जो ये जो response time है और जो आपका process time है वो small इसली होना चाहिए कि ज़्यादा तर जो real time systems होते है वो आपके environment को control कर रहे होते है और उनके output के उपर बहुत सारी चीजे dependent होती है control कर रही होती है इसलीए वहाँ पे process time और response time small होना चाहिए आगे हम लोग example भी देखेंगे कुछ real time system के बारे में तो आपको पता चल जाएगा कि किस तरह से real time systems जो है environment को control करती है अब चलिए आईए बात करते हैं real time operating system के बारे में operating system with well defined and fixed time constraint यान एक ऐसा operating system जो real time system पे पढ़ा हो operating system और उसमें time constraint हो उसमें जो हर एक task के लिए उसका एक fixed time हो अगर आपको हर एक task का उसका एक time defined हो कि अगर आप उसको ये task करने को बोलेंगे अगर suppose कीजिए कि एक task 1 है और उसको time defined है कि 5 seconds में उसका output देना है उस task का तो जब भी आप उस task को submit करेंगे उस operating system को या उस system को तो 5 seconds में आपको वो output देगा उसी fixed time में वो आपको output देगा अगर वो आपको output उससे पहले दे देता है या फिर आपको उससे बाद में देता है यानि 5 seconds से पहले दे दिया या 5 seconds के बाद में दिया तो वो आपका कहला जाता है system failure यानि system आपका क्या हो गया fail हो गया अभी देखेंगे हम लोग आगे जो example देखेंगे कि किस तरह से impact करता है इसका time constraint अब चलिए आईए देखते हैं कि real time operating system कहां कहां पे इस्तेमाल होता है scientific work के लिए आपका real time operating system इस्तेमाल होता है scientific work in the sense कि जो NASA वगेर में जो बहुत सारे आपका real time operating system उसमें इस्तेमाल होता है क्योंकि robotics क्या होता है कुछ काम कर रहे होते हैं तो अगर उनमें time जो है fix नहीं होगा तो आपका system failure हो जाएगा for example suppose कीजिए कि एक robotics है वो instrument यानि management instrument management system में लगा हुआ है यानि वो क्या करता है समान को एक जगह से उठाता है दूसरे जगह पर रख देता है वो robotics रोबोट और अगर उसका जो समान उठा करके एक जगह से दूसरे जगह कर रखने का अगर उसका time mismatch हो गया यानि वो ज़्यादा ले लिया या कम ले लिया साथ में और रोबोटिक्स जो होंगे उसके वो क्या होंगे आपस में एक दूसरे से ठकरा सकते हैं सिस्टम क्रैस हो सकता है तो इस तरह से time constraint बहुत ही important है next example है आपका traffic control system traffic control जो system आपने देखा होगा जो signal लगे होते हैं रेड कलर, ग्रीन कलर, एलो जो आपकी बत्ती जलती है वो traffic control वहाँ भी आपका जो है real time operating system यानि RTOS का वो example है आप suppose कीजिए कि उनको जो time दिया जाता है कि एक minute में जो है green रहना है एक minute जो है red रहना है अगर वो उस particular time पे नहीं रहेगा, अगर पहले कर दिया या बात में कर दिया, तो क्या होगा traffic पूरा mess हो जाएगा इसलिए time constraint बहुत example है जो important है medical system जो action machine हो गई या जो आपका scan वगरा होता है, वो सब में आपका RTO system होता है और वहाँ पे time बहुत important है industry में बहुत सारे control system होते है जैसे siren के लिए हो गया या और सारी चीजों के लिए हो गया तो यह real time operating system के example है, इसके अलावा भी बहुत examples होते हैं, वो आप explore कर सकते हैं, अब चलिए आईए बात करते हैं, कि आपका RTOS, यानि real time operating system कितने तरह का होता है, basically ये दो तरह का होता है, first होता है आपका hard real time system, दूसरा होता है आपका soft real time operating, अब चलिए आईए देखते हैं कि hard real time operating system या hard real time system क्या होता है hard real time जो आपका operating system होता है, इसमें जो task complete होता है वो fixed time में हो जाना चाहिए यानि अगर उसको 5 seconds में करना है तो 5 seconds में होगा, that is called hard real time system वैसे तो real time system का definition ही यही है कि सारे काम जो है, एक fixed time में हो जाने चाहिए, लेकिन इसमें भी दो categories हो गई, कि कुछ क्या होता है से RTOS, से real time operating system जो fixed time में हो जाता है तो जो बिल्कुल fixed time में complete होता है वो कहलाता है hard real time operating system और जिसमें थोड़ा plus minus हो सकता है time वो आपका कहलाता है soft real time system यानि एक interval में यह output आपके देते हैं क्योंकि इसमें होता क्या है कि इसमें जो critical task होते है उसमें prioritize कर दिया जाता है बट hard real time system में ऐसा आपका नहीं होता है उसमें हर एक task जो है critical होता है और आपका on the time उसका output होना चाहिए तो hope आपको समझ में आया होगा कि real time operating system क्या होता है उसके examples आपको क्या देखने को मिलते हैं कितने तरह का होता है अगर आपको ये video अच्छा लगा तो आप इसको like कीजिए, share कीजिए, comment कीजिए ज्यादा से ज्यादा students के बीच में share कीजिए और अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को subscribe नहीं किया है तो subscribe button को press करके bell icon के button को भी आप press कर दीजिए ताकि notification आपका on हो जाए Thank you for the one